हाय गाइस, तो कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। मैं हूं आपका दोस्त लाडी और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको du के syllabus के बारे में बताने जा रहा हूं 2020 के। तो आज की इस वीडियो में पहले मैं आपको physics के syllabus के बारे में बताऊंगा and then chemistry and then physics. अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जाके अभी सब्सक्राइब करें और उस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि फ्यूचर में आने वाली वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। तो इस वीडियो को अभी शुरू करते हैं। तो गाइज़, इसमें CBCS से होते हैं, इसमें पेपर्स जो होते हैं CBCS से होते हैं, चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम से। और delhi university में एग्ज़ाम्स होते हैं सेमेस्टर वाइज। तो आपके फर्स्ट ईयर में 2 सेमेस्टर होंगे। पहला सेमेस्टर जो है आपका, उसमें आपके जो सब्जेक्ट होंगे वो होंगे आपके physics, केमिस्ट्री, मैथ और आपका एक एडिशनल सब्जेक्ट होगा जो आपका होगा एनवायरमेंटल साइंस। तो अभी हम ज़्यादा गौर ना करते हुए और दूसरे सब्जेक्ट पे हम पहले physics का syllabus देखते हैं। तो सेमेस्टर फर्स्ट में आपके साथ बुक होती है मैकेनिक्स। तो हम पहले मैकेनिक्स के बारे में देखते हैं। तो मैकेनिक्स में आपको पढ़ना पड़ेगा vectors, ordinary differential equations, laws of motion, momentum and energy, rotational motion, gravitation, oscillation, elasticity और स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। ये आपको पढ़ने पड़ते हैं। और अब बात आती है रेफरेंस बुक की। तो कॉलेज वाले जो कह रहे हैं कहने दो, लेकिन एक बार अपने टीचर से एक बार पूछ लेना कि वो क्या कौन सी बुक को ज़्यादा वो कर रहे हैं। जो मैं आपको बुक रिकमेंड करता हूँ मेरी तरफ से वो है SP Taneja. SP Taneja सबसे बेस्ट बुक है, मैंने भी उसी से ही करा है, मैंने भी खुद अपने नोट्स बनाए हैं। और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है, आगे मैं अभी और वीडियोस डालूँगा तो उसमें मैं अपना सेमेस्टर वाइज कंप्लीट करता हुआ चलूँगा। आप मेरी वीडियोस देखते रहें। तो मैं आगे आने वाली वीडियोस में आपको मैं अपने हैंड रिटन नोट्स भी दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम आगे चलते हैं इसमें। तो आगे हमारा आता है अब physics के लैब। तो ये तो लैब जो हैं आपके डिपेंड करते हैं कि आपके कॉलेज वाले कितने लैब्स कराते हैं, कितने आपको एक्सपेरिमेंट करने पड़ते हैं। तो इसको छोड़ दीजिए। अब हम चलते हैं सेकंड सेमेस्टर के ऊपर। तो हमारा सेकंड सेमेस्टर में क्या होता है आपका, इसमें सब्जेक्ट होते हैं आपके physics, केमिस्ट्री, मैथ और आपका होता है एक और एडिशनल सब्जेक्ट, उसका नाम है इंग्लिश। वो इंग्लिश होती है आपकी एडिशनल सब्जेक्ट। और इस बार physics में आपको दी जाएगी बुक इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म। और इसमें थ्योरी के होते हैं 60 लेक्चर्स टोटल। वो आपके देख कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कितने में करा देते हैं वो जल्दी में। तो इसमें आपको मिलते हैं, इसमें आपको चैप्टर्स होते हैं आपके vector analytics, vector analysis, electrostatics, magnetism और electromagnetic induction, Maxwell equation and electricity, electromagnetic wave propagation. और इसमें रेफरेंस बुक में आपको SP Taneja ही करूँगा। SP Taneja सबसे बेस्ट बुक है, उसमें सारा सब कुछ आराम से बताया गया है। और अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, और मैं अब जब वीडियो अपलोड करूँगा तो आप उन वीडियोस को देख लेना। मेरे हैंड रिटन नोट्स मैंने खुद बनाए हैं। और आगे आप देखते रहिए इस वीडियो को। और अब बात आती है अब physics के लैब की। और लैब तो आपको पता है वो डिपेंड करते हैं आप कितने एक्सपेरिमेंट कराते हैं आपको। और रेफरेंस बुक आपको पता है वही है। तो इस वीडियो में अब यहीं तक होगा। तो इस वीडियो में मैं आपको यहीं तक बता रहा हूँ। और आगे आने वाली वीडियोस में आपको बताऊंगा कि केमिस्ट्री का syllabus क्या है और मैथ का syllabus क्या है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि फ्यूचर में आने वाली वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। So thank you, have a nice day, good bye.